मेरे प्यारे दोस्तों, मैं जोटी कलश भारती प्रशास्निक सेवादिकरे, आप लोगों के लिए कुछ लिखाओं, जो एक अच्छे समाज के निर्मान के लिए प्रयास हैं। शिर्शक है शब्द। शब्द की भी बड़ी अचीम दुया है, बड़ा ही अदबुत संसार है। शक्ति है कि इस शब्द रूपी अक्षर के वाक्य में लगते ही पूरे वाक्य का भावार्थ बदल जाता है। से निकला हर शब कमान से निकले एक तीर की तरह होता है जो बिना आगात किये आहद किये वापस नहीं लोड़ता वा प्रहाव कर ही देता है चोट दे ही देता है नुकसान पहुचा ही देता है यह रूठे हुए को हसा सकता है तो हसते हुए को पल भर में रूला भी दे सकता है यह कभी पेट में गुदगुदी पैदा कर देता है तो कभी हसी के ठाहा के लगवाता है तो कभी यह रुआसा कर देता है आखों से आशु छिलका देता है कभी कभी तो कोई शब्द किसी को बिलकुल ही निशब्द कर देता है शांत गंभीर कर देता है दिश्टूर कर देता है और कभी तु यह किसी को बोलने के लिए मजबूर और आमधा कर देता है आपका एक अपशक्त सामने वाले को सुई किन्यों की तरह चुपता है रिष्टों में जहर घोल देता है सद्यू के पुराने अटूट सम्बंधों को दोस्ती को बल में तोड़ देता है बिखेर देता है रिष्टों में खटास और दरार पैदा कर देता है दोसी तरफ एक प्यार से कहा शब्त मिठास से भरा शब्त खून के प्यासे लोगों को उनकी दुश्मनी को प्यार में बतन देता है दोस्ती करा देता है उन्हें फिर से नए रिष्टों में बांचा देता है देखे जहरीले शब्दों से बनी जुबान भाशा तो आग लगा देती है अच्छी से अच्छी दोस्ती को जुनसा कर खाख कर देती है और वहीं प्यारे मीठे शब्दों से बनी जुबान इनसान की मिजास को बता देती है समा बांदेती है महफिल से लिए इसलिए यह बहुत जरूरी है कि हम कुछ बोलने के पहले सही शब्दों का चेन करें सही शब्दों का चुनाव करें उसका उचित प्रयोक करें और उसे प्यार से गए महत्वपूर्ण यह भी है कि हम शब्दों को कैसे बोलते है किस तरीके से बोलते है किस अंदाज में बोलते है जोर से बोला शब्द गुस्से में बोला शब्द आक्रोश में बोला शब्द धीरी से बोला शब्द, प्यार से बोला शब्द, हस के बोला शब्द, रोग के बोला शब्द, भावात्मक तरीके से बोला शब्द, विंग्यात्मक तरीके से बोला शब्द, त्यादी का असर न सिर्फ सुनने वाले पर होता है, बलकि आस पास सुन रहे लोगों पर भी उतन आपके शक्त पल भर में आपकी छवी खराब कर सकता है तो दूसरी तरफ आपका एक प्यारा सा बोला शक्त किसी के दिल में आपके जगा बना देता है उसे आपका घुलाम बना देता है आपका मुरीद बना देता है आपका कायल बना देता है आप उसके दिए मारतरशिक बजाएं इतिहास कवा है कि एक शब्द सिर्फ एक शब्द ने भाई को भाई से भाई को बहन से बाप को बेटा से मा को बेटी से बाप को बीटी से, मा को बीटा से, परिवार को परिवार से अलग कर दिया है, हमीशा के लिए जुदा कर दिया है यह पती-पती के सबंधों को भी बिगार देता है, यहां तक कि तलाक करा देता है सिर्फ एक शब के कारण, नजानी कितने दुश्मिन बने, कितने दोस्त बने, कितने रिष्टे तोटे, कितने रिष्टे बने, कितने दोस्त चूटे तो कितने रूठे, कितने पिटे, कितने घर तोटे, उचड़े और सासा, कितने घर तोटनी से बचे आपका एक प्यारा शब्द किसी की जंदगी को बेहत खुबसुरत, बेहत रंगी और खटास से भरे रिष्टों को प्यार में बता लेता है किसी की मायूसी से भरी, उदासी से भरी जंदगी को फिर से जिवित करते हैं सच, शब्द किसी के लिए छोरी की धार की तरह होता है तो किसी के लिए मकमल या रूल की तरह कोगल शब्द हमें जुबान देता है, बोलनी की शक्ती देता है यह कभी तालिया बजवाता है, तो कभी कालिया बिस्वाता है अक्षर के भी नाखून होते हैं नाखून बढ़े अक्षत जब शब्द का रूप लेते हैं तो भी प्याद नुकीले और कटीले हो जाते हैं उनमें इतनी शमता होती है को सुनने वालों को वो नोच दे, बकोट दे, भेद दे, कुरे दे और एक गहरा जखम दे दे व्यंगे से कहा शब्द करवी सुबान बोलता है, जो गहरा मांसे घावती देता है, जिसकी टीस, जिसका डंक, इनसान को जखचोर कर लग देता है इसलिए शब्दों के नाखों को बढ़ने ना दे, नुकीले शब्दों को बोलने के पहले, उसे अपनी जबान से कुतर दे, उसे भोधर कर दे, ताकि हम मीठा बोल सके और लोगों के दिल को जीत सके शब्द को आप जैसे इस्तमाल करेंगे जैसे बोलेंगे वैसा ही यह अपना रंग और प्रभाव दिखाएगा इनसान की सही पहचान तो बहुत हद तक उसके चुने हुए शब्दों पर बोले हुए शब्दों पर दिरभर करती है या यूँ कहें शब्द ही इनसान का सही चिटरण करता है चरितर दिखाता है और उसकी सही बहचान और बरचे कराता है यह किसी भी इनसान की पूरे व्यक्ठत्व को उसके सुभाव को उसके विचार को आपके सामने एक X-ray प्रेच की तरह रग देता है सुनने वाला भी आपके बोले हुए शब्दों से आपका आक्लिन कर लेता है याद रखे इनसान के चन्व से लेकर उसकी अंतिन सांस तक सिर्फ शब्धी उसके साथ रहता है उसकी यादे उसकी चबी भी उसके बोले हुए शब्दों से लिखे हुए शब्दों से हमेशा चुड़ी रहे हैं शब्दों से गुथे न जाने कितने गाने, कितने भाशन कितने संबाद, कितनी कविताएं कितनी कहालिया अमर हो गये हैं जिसे लोग याद रखते हैं बार बार कुणकुनाते हैं गाते हैं, सुनते हैं, पढ़ते हैं इन सबों की कोई उम्र नहीं होती, ये सब हमारे लिए सदा जीवित रहते हैं और हमेशा जीवित रहेंगे। जानवरों का पक्षों का भी चहटना, हसना, रोना, भैभीत होना हमारे शब्दों पर हमारे बोलने के अंदाज पर आधारित है। शब्दों से तो हम जानवर को भी पक्षों को भी अपना दोस बना लेते हैं। पौधे के लिए भाशा के तरह काम करता है। बड़े-बड़े बर्गत और पीबल की पेड़ की जब पूजा की जाती है। तो ये फ्रिक्ष भी हमारी भाशा समझते हैं। और हमें इन देवरूपी फ्रिक्षों से उनका आशिरवाद भी मिल जाता है। एक किसान कितने प्यार से गाना गागा के पौधे लगाता है, खेती करता है, फसल बोता है, काटता है, मकर संक्राती, लोहडी, भी हुजैसे, कितने हमारे क्रिशी परभ हैं, जो शब्दों से चुड़े हैं। कितने गीत, संगेत, नत्य भी बने हैं इन सबूं के उपर। हर शब्द के माइने होते हैं, और कुछ शब्दों के तो कई माइने होते हैं, शब्द तो प्रसंत के हिजाब से प्रयोग किये जाते हैं, हर शब्द में गहराईची भी होती हैं, इसलिए शब्दों को समझ भूश कर बोलना चाहिए, कुछ लोग तो शब्दों से खेते है आप भी खेली, बड़ा मजाएगा, बड़ा अन्दाएगा आखें भी शब्द बोलती है, हमारी मुद्रा भंदमा भी शब्द बोलती है ये आपके भाव को बता देती है, इंसान की भाशा समझा देती है जो यह कहना चाहती है कह दीती है जो बताना चाहती है बता दीती है जो जताना चाहती है जता दीती है वाकई जिसने भी बनाया होगा अक्षर मात्र और शब कमाल का होगा वो शक्स कमाल का होगा वो शक्स आज के इस कुरोना काल में हमारी जिन्दगी का कोई भरूसा नहीं, उम्र की कोई एहमेद नहीं बच्चे, जवाल, मुजर्ग सभी हैं इसकी चपेत में, सभी हैं इसकी किरफ्त में इसलिए हमारी तुर्य कोशिश होनी चाहिए कि हम अपने शब्दों से लोगों का दिल जीते, खुशी दे, प्यार दे, मान सम्मान दे, इज़द दे और लोगों का होसला भी हम अपने मिठास भरे शब्दों से लोगों को सुकून दे, चैन दे, खुशी दे, इत्मिनान दे, ना कि अपने शब्दों से किसी को बेचायन करते किसी की नीद उड़ाते किसी को मासिक तनावते दे क्या छोड़ जाएंगी इस दुनिया में हम और आप सर्फ अपना सुभाव और अपने बोले हुए शब्द सच कहता हूँ एक प्यारा सा शब्द कितनों के चेहरे पर मुसकान ला सकता है कितनों को मुस्कुराहट दे सकता है कितनों को खुशी दे सकता है कितनों को प्यार दे सकता है कितनों का मागदशन कर सकता है कितनों को जंदे की दे सकता है कितनों की जंदे की समार सकता है इसलिए हम सब यह प्रणले कि अपने शब्दों से हम किसी का दिल में दुखाए बलकि प्यार बाटे, दिल जिते और लोगों का जीवन खुशियों से भरते हम सब बस यही छोड़ जाएंगे और एक अच्छा इंसान बनाने में, एक अच्छे समाज के निर्माण में अपना योगदान दे जाएंगे आप सबों को मेरा बहुत बहुत धन्यवाद, जै हिंद